अब हमने जी भरके देखा नहीं है कहता हूँ एक कहाने दश रथ के दोनों प्यारे एक रोज का जिकर है शबरी के घर पधारे मारे खुशी के शबरी फूली नहीं समाई क्योंके हमारे घर में आए है दोनों भाई क्या लाओं क्या किलाओं ये सोचती थी मन में फल तोडने की खातिर जल्दी से पहुची बन में फल तोडती थी जाती पहचान चक के करती खटा जो था वो फैका मीठा जो था वो धरती चोटी सी जोपडी में बैठे ते दोनों भाई चरणों में आन बैठी आने लगी रुलाई रो रो के लगी कहने चमके हैं भागा मारे स्विकार कर लो स्वामी भल कुछ रखे हैं सारे फल राम ने उठाया लचमन ने मुड के देखा कहने लगे के भ्याता लाई है ये तो जूठा तब राम ने समझाया लचमन ए मेरे भाईया इस वक्त ख्याल करना बेकार है तुम्हारा जब तोड़ती थी उस दम लेती थी नाम हमारे चक चक के फल को धरती ऐ भाई लखन प्यारे ऐ भाई लखन प्यारे ऐ भाई लखन प्यारे फल राम ने उठाया और खाने लगे दिया वरतान शबरी को और जाने लगे तो शबरी रोकर क्या बोली प्रभू जाते कहां हो अभी हमने जी भरके देखा नहीं है देखा नहीं है रावन लिये जाता था सीता को जिस समय रोती थी बिलकती थी करती थी ये विने रो रो के अपने मन में सोचा के क्या करूं कंगन है दोनों हाथ के इनको ही गिरा दूं क्योंके ये पापी रावन ले जाएगा जरूर इसमें हमारे राम लखन का है क्या कसूर का है क्या कसूर लच मन हम मेरे खां से बाहर मना किया इसमें कसूर मेरा है खुद भोगूंगी सजा नीचे जो मान ने देखा वानर नजर आए इतने मैं सीता माने कंगन गिरा दिये कंगन गिरा दिये कंगन गिरा जहाँ पे था बंदरों का जमगटा कंगन गिरा कंगन गिरा एक शोर मच गया फिर कुछ समय के बाद वहां राम आ गए सिता को मेरी देखा है ये पूछने लगे कंगन उठा सुगरीव ने प्रभु राम को दिखाया कहने लगे प्रभु ये उपर से था गिरा कंगन उठा के राम ने लच मन को दिखाया कहने लगे पहचानों सिता का है ये क्या लक्ष्मन जी बोले पाँ के सिवा कुछ भी मैं जानता नहीं पाँ के सिवा कुछ भी मैं जानता नहीं कंगन है किसके हाथ का पहचानता नहीं लेखा नहीं है लेखा नहीं है लेखा नहीं है लेखा नहीं है